हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये mirchi ka pauda है, ठीक है। आप देख सकते हैं इसकी ग्रोथ काफ़ी बढ़िया से हो रखी है। ये देख सकते हैं सिर्फ दो ही पौधे लगे हुए हैं इस वाले मेरे पोट में, और दो ही पौधे काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रखे हैं, ठीक है। लेकिन मैं आज आपको ये नहीं बताऊंगा कि ये कैसे ग्रो होते हैं। मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हम कौन सी गलती करते हैं जिसकी वजह से इसमें जो हमारे इतने सारे फूल आए हैं लेकिन उस पर हम ज़्यादा मिर्च नहीं ले पाते, ठीक है। लेकिन हालांकि इस पर कुछ मिर्चें आई हुई है, ठीक है। आप देख सकते हैं, ये देखिएगा, ये मिर्च आई हुई है, ये देखिएगा, वो हरे कलर की मिर्चें हैं इसलिए पत्तों में छुपी हुई हैं, वो ठीक से दिखाई नहीं देंगी। देख सकते हैं आप ये रही मिर्च, ठीक है, मिर्चें लगी हुई हैं। लेकिन इस पे ज़्यादा मिर्च क्यों नहीं आई है, आज मैं इस टॉपिक पर आपको बताने वाला हूँ क्यों, मतलब कि हम ऐसी कौन सी गलती करते हैं जिसकी वजह से हमारे पौधे पर ज़्यादा से ज़्यादा मिर्च नहीं आती है। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा कि जब भी आपने mirch ka pauda लगाया है और उस पर फूल तो आते हैं लेकिन कुछ समय बाद वह फूल पूरी तरह से मुरझा जाते हैं, ठीक है। देख सकते हैं आप, इस तरह से मुरझा जाते हैं और सारे फूल झड़ जाते हैं, ठीक है, गिर पड़ते हैं या झड़ जाते हैं, कुछ भी आप कह सकते हैं, मुरझा जाते हैं, लेकिन उन पर बाद में मिर्च नहीं बन पाती है। तो इसका एक ही रीज़न है, जो सबसे बड़ा रीज़न है वो मैं आपको बता देता हूँ कि अभी आपको पता है कि अभी हमारा बारिश का मौसम है, ठीक है। बारिश के मौसम में क्या है कि जो मिट्टी है इसकी वो पूरी तरह से गीली हो चुकी है, आप देख सकते हैं पूरी तरह से गीली हो गई है, ठीक है। मैंने इसको ऊपर से कुछ भी, आ, कुछ भी ढका नहीं है इसको ऊपर से, इसलिए इसमें पानी तेजी से आता है और मिट्टी को पूरी तरह गील कर, गीला कर दे रहा है, क्योंकि बारिश भी अभी लगातार हो रही है तो इसका हम दूसरा कोई सॉल्यूशन नहीं कर पा रहे, ठीक है। अब बात यह है कि देखिए, जो हमारा mirchi ka pauda होता है ना, उसके लिए जो मिट्टी चाहिए होती है ना, मिट्टी वो पूरी तरह से ड्राई होनी चाहिए, मतलब कि सूखापन होना चाहिए मिट्टी में। जितना ज़्यादा, मतलब कि इतना भी नहीं कह सकते, मतलब हालांकि मतलब सूखापन रहना चाहिए, ड्राई होनी चाहिए मिट्टी, क्योंकि जब भी इस पे फूल लगते हैं ना, वो उसकी ड्राइनेस मांगते हैं। यानी कि जब भी मतलब इसमें अगर गीलापन है, मिट्टी के अंदर गीला है, तो जो पौधे की जड़ें हैं वो गीलेपन में क्या होते हैं कि उन पौधों को संभाल नहीं पाती या कुछ भी कह सकते हैं, उसकी वजह से रिएक्शन कर जाती है, मतलब कि उनकी जो सेल्स कह सकते हैं या कोशिकाएं कहें जो स्ट्रोंग नहीं हो पाती है, इस वजह से फूल उनके झड़ने लग जाते हैं। तो इसके लिए हमेशा आपको देखना होगा कि आपकी जो गमले की मिट्टी वो पूरी तरह से ड्राई होनी चाहिए, सूखी रहनी चाहिए, ठीक है। जब भी इस पर फूल आने लगे, फूल आना शुरू हो तो कोशिश कीजिए कि गमले की मिट्टी को ड्राई रखें आप, सूखापन रखें उसमें, जिससे कि आपके जो फूल हैं वो फूल झड़ेंगे नहीं, वो क्या कहते हैं उसमें मिर्ची में बदलने लगे, मतलब कि उनकी मिर्च बनने लग जाएगी। और जैसे जैसे मिर्च बनने लग जाए उसके बाद ही आपको क्या करना है कि इसके अंदर आप कोकोपीट और नीम खली और जो भी आप इसमें खाद आप देना चाहते हैं, गोबर खाद देना चाहते हैं या या फिर जो वर्मी कंपोस्ट आती है आप वो देना चाहते हैं, जो भी आप खाद इस्तेमाल करते हैं आप वो खाद इस्तेमाल कर, करिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आपका जो पेड़ है वो पूरी तरह से मतलब अच्छे से ग्रो करेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस आपको एक ही चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको इसकी मिट्टी में ड्राइनेस रखना है, सूखापन रखना है। उसके बाद आपका पौधे कभी नहीं मुरझाएगा, सभी की सभी मिर्ची होंगी, वो भी हेल्थी कंडीशन में इसमें मिर्च लगेगी। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं कि आपके साथ भी ऐसा ही होता है क्या। ये सिर्फ मैंने एक डेमो दिखाया था क्योंकि मैंने इसे बारिश में ढका नहीं था। मैं आपको लोगों को ये वीडियो दिखाना चाहता था जिससे कि आप लोगों को भी कुछ सीखने को मिल जाए। और मैं कुछ टाइम बाद इसकी जो मिट्टी है उसको मैं ड्राइनेस कर दूंगा और ऊपर से इसको कवर कर दूंगा ताकि इसमें बारिश का पानी ना जाए। और फिर आपको मैं इसका रिजल्ट दिखाऊंगा कि कितनी ज़्यादा इस पर अब मिर्ची आनी शुरू हो गई है। तो अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और लाइक कीजिए वीडियो को। कोई भी आपके मन में डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।